Student, welcome to YouTube study, myself Dinesh Yadav. और आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे UP board class twelfth English. जो UP Board ने ये इंग्लिश का मॉडल पेपर जारी किया है, देख सकते हैं सबसे ऊपर टॉप में। और ये क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए 2022 में जितने भी बच्चे पेपर देने वाले हैं उन लोगों के लिए UP Board ने ये नमूना मतलब कि मॉडल पेपर लॉन्च किया, इसलिए कि इसको अच्छे से तैयार कीजिए और ऐसा ही आपका सेम पेपर 2022 का आएगा। तो आपको यहाँ से सीखना है और इसका पूरा सोल्यूशन की भी बात करेंगे कैसे मिलेगा। तो एंड तक देखिए, मतलब कि लास्ट तक देखिए वीडियो को, और वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो। पूरा सब्जेक्ट का सोल्यूशन वीडियो अगर चाहते हैं मॉडल पेपर का तो इस चैनल पर आपको कराया जा रहा है, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और देखिए सबसे पहले नंबर बात करेंगे यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश, और यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स जो है आपका हंड्रेड मार्क्स का, यानी कि सौ मार्क्स का पेपर होने वाला है। और सबसे पहले नंबर यहाँ पर देखिए जो टाइम है यहाँ पे तीन घंटा यानी पंद्रह मिनट का सेम वही रहेगा जो कि बोर्ड एग्जाम के पेपर में आता है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ दिया है इंट्रोडक्शन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, जनरल इंस्ट्रक्शंस मतलब कि यहाँ पे कुछ ही निर्देश दिए गए हैं। फर्स्ट नंबर लिखा है the first fifteen minutes are allotted to the candidates for reading the question paper, मतलब कह रहा है कि प्रथम की पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित कर दिया गया है। और यहाँ पे सेकंड नंबर क्या कह रहा है कि ऑल क्वेश्चंस आर कंपल्सरी, मतलब कि सभी प्रश्न अनिवार्य है, करना है। और यहाँ पे third number marks are indicated against each, मतलब क्वेश्चन कह रहा है कि जितने भी क्वेश्चन है उसके सामने कितने नंबर का क्वेश्चन है इंडिकेट किया गया है। और यहाँ पे सबसे पहले नंबर आपका सेक्शन जो आएगा इंग्लिश में रीडिंग, रीडिंग बुक से आएगा, ठीक है। इसके बाद अभी हम आपको पूरा पढ़ के समझाएंगे एक एक क्वेश्चन को। दूसरा हम देखिए सेक्शन बी जो है राइटिंग से आएगा, ये केवल बीस नंबर का आता है। दूसरा क्वेश्चन अभी दिखाएंगे कैसे आप तैयारी करके अच्छा स्कोर कर सकते हैं हर एक सब्जेक्ट में, आपको हर एक जगह पर मतलब कि पॉइंट टू पॉइंट बताएंगे। चलिए देखिए सबसे पहले नंबर क्वेश्चन पर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर अभी यहाँ पर देखिए सेक्शन ए में क्वेश्चन पहला जो आएगा क्या लिखा है कि read the following passage carefully and answer the questions that follow. यहाँ पर कह रहा है कि सबसे पहले जो दिया गया है यहाँ पे पैसेज है, मतलब कि इसको पढ़ना है अच्छे से और पढ़ना है इसी में से पढ़ करके और इसका उत्तर भी देना है। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं। मैन is a देखिए jealous animal living in a society, और यहाँ पे his neighbours are the people who are immediately around him. तो यहाँ पर देखिए इसको पूरा अच्छे से पढ़ेंगे। अब इसके बाद इसी में से क्वेश्चन भी पूछा जाएगा। तो देख सकते हैं इसमें फर्स्ट नंबर जो आपका क्वेश्चन है किस टाइप से पूछेगा कि why is man called a gregarious animal, इसी में से देना है, पढ़ेंगे इसमें से और इसको अच्छे से पढ़ लेंगे, पूरा लाइन बाई लाइन पढ़ेंगे और इसी में से इसके आंसर लिखेंगे। तो इसका सोल्यूशन पूरा हम अच्छे से समझाएंगे कैसे करना है, ठीक है। अब यहाँ पे इस मॉडल पेपर को समझा रहे हैं और यहाँ पर देखिए पांच क्वेश्चन इसमें आपका आएगा पहला क्वेश्चन में, जो कि पंद्रह नंबर का टोटल पहला क्वेश्चन होगा। इसके बाद चलते हैं यहाँ पे सेक्शन बी में देखते हैं, ठीक है। सेक्शन बी वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर दो, Write an article on any one of the following topics in, कह रहा है कि हंड्रेड टू हंड्रेड, मतलब वन, वन फिफ्टी, मतलब कि सौ से लेकर एक सौ पचास शब्दों में लिखना है, मतलब कि इतने के बीच में। और यहाँ पे टॉपिक दिया है, देख लीजिए ए बी सी के रूप में तीन दिया है। India a land of nature beauty, यहाँ पर joint family system need of the hour, यहाँ पर my plan, my plans for future. इस पर तीनों में से किसी एक पर आपको आर्टिकल लिखने के लिए आएगा, तो इसका मैं बताऊंगा सोल्यूशन कैसे करना है, अभी लास्ट तक बने रहिए। देखिए third number, write a letter to the editor of a national daily to show your concern growing use of dissolve D देखिए डिस्पोजेबल वेयर। तो इस पर अगर आपको मालूम है तो दस नंबर मिल जाएगा, अगर नहीं है तो अथवा में भी दिया है कि write a letter to the principal of your school to complaint against is the shortage of latest sports magazine in the library. तो आपको कैसे लिखना है इसका वीडियो भी बहुत सारी मैं बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए एक बार। और इसका सोल्यूशन मैं शाम को आज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, शाम को आपका इसका पूरा सोल्यूशन मिलेगा। तो अभी इसका पूरा मॉडल पेपर समझ लीजिए कि शाम को पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे सेक्शन सी से ग्रामर देखिए, <clears throat> इसमें ग्रामर में आपका दस नंबर का यहाँ पे सबसे पहले number question number four, choose the correct option to answer the following question. यहाँ पे ए नंबर, यहाँ पे बी नंबर। यहाँ पे ग्रामर से क्वेश्चन देखिए बहुविकल्पी के रूप में, the absence of government in a country is called क्या कहलाता है, ठीक है। <clears throat> इसका अगले वीडियो में सोल्यूशन में भी आ जाएगा। यहाँ पर देखिए the phrase in changing towards meaning, इसमें से इसका कौन सा ऑप्शन सही है बताना है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे C number, the synonym of the merger, मर, देखिए मिगर, इसका सिनोनिम बताना है। यहाँ पे one, one should do his duty, इसका बता देना है इसमें से कौन होगा। मतलब कि आप देख सकते हैं पेपर इस तरीके से है। <clears throat> और यहाँ पे ई नंबर देखिए द एंटोनिम बताना है इसका, ठीक है, बैरन का, ठीक है, यहाँ पे एंटोनिम बताना है। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव दिख रहा है, change any one of the following in indirect speech. यहाँ पे दो नंबर का मतलब इनडायरेक्ट में इसको बदलना है, डायरेक्ट में दिया है दोनों, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बी नंबर कैसा है, combine any one of the following directed. यहाँ पे इसको देखिए दो सेंटेंस के रूप में दिया है, इसको जोड़ करके एक में कंबाइन कर देना है और एक सेंटेंस बना देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए <clears throat> C number, change any one of the following direct, इसको डायरेक्टेड में चेंज करना है, एक्टिव पैसिव है, ठीक है। इसको अच्छे से देख लीजिएगा। अब हम शाम को इसका सोल्यूशन बताएंगे। Correct any one of the following sentences, जितने बच्चे कमेंट करते हैं तो कमेंट के अकॉर्डिंग इसका पूरा सोल्यूशन बता देंगे एक एक चीज़ को। इसके बाद देखिए E number, use any one of the following pairs of words in your own sentences to make the difference in their <clears throat> meaning clear.
तो देखिए इसमें <clears throat> दो वर्ड मीनिंग दिया है, इसको बदलना है, ठीक है, अपने सेंटेंस में। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है देख सकते हैं किस टाइप से, translate the following passage in English, पाँच नंबर का आएगा। यहाँ पे देखिए हिंदी में लिखा है, इसको ट्रांसलेट करना इंग्लिश में। उन दिनों स्वामी विवेकानंद अमेरिका में एक महा महिला के यहाँ ठहरे हुए थे, मतलब इसको इंग्लिश में चेंज करना है, इसको भी बताएंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए से, सेक्शन जो डी है ये लिटरेचर से आपके यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे शॉर्ट टाइप। देखिए answer the following question in about forty words, मतलब कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। ये आठ नंबर का आएगा। यहाँ पर देखिए ए नंबर की who are the inhabitants of Seemapuri, और यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन कर रहा है उसी में what do they do for this सर्वेसल। तो इसको देखिए इस टाइप से पूछेगा क्वेश्चन, तो मतलब कि आपको पूरा इस मॉडल पेपर जो दिख रहा है इसका पूरा हम सोल्यूशन बताएंगे, वो भी आपको। देखिए लास्ट वाला क्वेश्चन जो है इसमें बारह नंबर, ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन टाइप है, ठीक है। तो इसका सात नंबर का केवल एक ही क्वेश्चन करना है, एनी वन का रहा है। तो इसका पूरा वीडियो का सोल्यूशन आपको शाम को मिल जाएगा एक एक क्वेश्चन का। तो आपको इसके लिए क्या करना होगा, इस वीडियो को लाइक कर देना है और लाइक करके शेयर करना है, ताकि जो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे तो ही इसके लिए मैं मेहनत करूँगा काफ़ी। और कमेंट बॉक्स में बताना है कमेंट करके कि सर इसका सोल्यूशन चाहिए, तो कमेंट कीजिए फटाफट से, इसका पूरे एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन हम बताएंगे। और इसको शेयर करना है और लाइक करना है और बस इतना करना है। चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सोल्यूशन आएगा फटाक से नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।